बच्चे कमर सीडी वेटे हाँ आजद पुरानी है ना अब तुम्हारी उर्जा कैसे बड़े हापन चलते हैं फ्रांस के विद्वानों ने देखा साइन्टिस्टों ने कि जो ओमकार की साधना करते कुछ समय उनके अंदर सत्तर हजार बोवीश उर्जा बन जाती है कहां तो साड़े छे हजार जादे से जादा सोला हजार जहां धार्मिक जगा है पुजा पाथर ओमकार या राम नाम हरियो मुच्चारं करते तो उसके वाइब्रेशन ग्यारा हजार और तो सोला और ग्यारा साधना करते हैं वहां सब्तर हजार साथ और दस सब्तर हजार बोव खिट शिखाता हूं, सिधे बैट जाओ बेटे बेटियां, ज्ञान मुद्रा में बैठोगे सभी लोग, सुम्रण शक्ती बढ़ेगी, आलस्य दूर होगा, और भी छोटे मोटी कई तकलिफें इस मुद्रा से ठीक होती है, ज्ञान तन तु पूष्ट होते, ऐसा तो समझ गय अनामी का, कुछ लोग नाखुन पर अंगुठा रख देते हैं, पायदा नहीं होगा, उंगली की नोक और अंगुठे की नोक आपस में मिलें, एक प्रकार का गोल बन जाता है, हरा सोने वाला उर्जा रुकती है, और लंबा स्वांस लो बेटे, अरियोम अगर इसमें एक आगरता भी बढ़ानिय बो, इस बढ़ाने के साथ, चट से याद रह जा है, तो क्या करो सामने ओमकार लिखा रहे, अथवा भगवान जिसको मानते हो, उसकी मूर्ती रहे, न उपर आख याए न नीचे, तुमारी सिद्ध में वो चित्र रहे, एक टक देखते जाओ, बलकें गिरे तो हरकत नहीं, लेकिन कम से कम छे मिनट हो, रोज देखो, कितना भी चंचल वच्चा वच्चियां होगे, एक आगरता बढ़ने लगेगी, कितना भी लल्लू पंज मेरा उठना भाइटना मिलना इंप्रेसिव है कि नहीं है, बोलो, है, दुनिया के सारे स्कूल, कॉलेज और युनियर सिट्यों से, मैं स्टिपिकेटों के बोरे भर ले आता, फिर भी इतना मेरा फायदा नहीं हो सकता था, जितना गुरू के ज्यान से हुआ है, और सत्संग से हुआ है, पक्की बात है